ओम गणेश, हर हर महादेव, जय सियाराम, जय हनुमान, श्री हरि। जैसे आप लोगों ने ही मुझे पूछा है कि गुरुजी चतुर्मास का आरंभ कब से हो रहा है, किस दिन से और किस दिन वह पूर्ण होने वाला है इस वर्ष, तो मैं संक्षिप्त में सबसे पहले आपको वो बताऊंगा और इसके बाद इसकी जो पूरी श्रृंखला है कि चतुर्माह में हम क्या-क्या कर सकते हैं, अगर कोई स्वयं यह व्रत करना चाहे तो वो कैसे कर सकता है, पूरी मैं श्रृंखला आज से शुरू करने वाला हूं। अवश्य आपको शायद वो पसंद आएगी। अगर आपको यह पूरी श्रृंखला पसंद आती है तो सबके साथ साझा कीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब कीजिएगा। तो सर्वप्रथम जानिए इस वर्ष यह चतुर्मास का आरंभ किस दिन से होगा। तो जैसे पंचांगों के अनुसार देव का देव जो शयनी एकादशी है वह 17 जुलाई बुधवार सौम्यवासरे अर्थात 17 जुलाई बुधवार से देवशयनी एकादशी का आरंभ होगा। उस दिन चतुर्मास का आरंभ होगा। जैसे अलग-अलग प्रांत में कुछ कुछ चीजें, जैसे पंढरपुर यात्रा होती है, फिर उस दिन रवि नारायण एकादशी जो ओडिशा में रवि नारायण एकादशी के नाम से उसको मनाया जाता है, उस दिन राजयोग भी है, उस दिन अमृत सिद्धि योग भी है, वह भी सूर्योदय से लेकर पूरी रात्रि तक है। तो अच्छा दिन है बुधवार 17 जुलाई देवशयनी एकादशी, उस दिन से चतुर्माह का आरंभ होगा। और चतुर्माह में कैसे गिना जाता है, तो चतुर्माह जो होता है वह एकादशी जो होती है शुक्ल पक्ष की, वहां से लेकर दूसरे महीने की, मतलब आषाढ़ माह की एकादशी से फिर श्रावण माह की, श्रावण माह से लेकर फिर भाद्रपद माह की, भाद्रपद माह की एकादशी से आश्विन माह की, और आश्विन माह की एकादशी से कार्तिक शुक्ल एकादशी जो देव उठनी एकादशी होती है। और यह जो 4 महीने होते हैं उसे चतुर्माह कहा जाता है। और यह चतुर्माह पूर्ण कब होगा, तो जैसे यह चतुर्माह है वह नवंबर 12 मंगलवार के दिन जो प्रबोधिनी एकादशी या फिर जिसे हम देव उठी एकादशी कहते हैं, और उस दिन भी आप देखिए सिद्ध योग है, रवि योग है, कुमार योग है और राजयोग है। तो मतलब 17 जुलाई से बुधवार से यह एकादशी आरंभ होगी देवशयनी, और नवंबर 12 को प्रबोधिनी एकादशी जिसे हम देव उठी एकादशी कहते हैं, मंगलवार के दिन यह पूर्ण हो गए 4 माह अर्थात चतुर्माह। अब चतुर्माह का महात्म्य क्या है, तो सबसे पहले आज मैं थोड़ा सा संक्षिप्त में आपको श्रवण कराऊंगा। जैसे मैंने कहा कि यह जो 4 महीने होते हैं वो बहुत ही पवित्र होते हैं, और इन 4 महीनों में अगर आप देखें तो वैसे देखा जाए तो जो मांगलिक कार्य जैसे विवाह होते हैं तो विवाह हकीकत में आप देखें तो इन चतुर्माह में नहीं कर सकते हैं, लेकिन फिर भी लोग करते हैं। बहुत सारे ऐसे मांगलिक कार्य होते हैं जो चतुर्माह में नहीं किए जाते हैं, क्योंकि भगवान नारायण स्वयं जो है वह देवशयनी अर्थात वह शयन करते हैं पाताल में जाके, तो उसकी वजह से बहुत सारे ऐसे मांगलिक कार्य है जो इन चार महीनों में नहीं करने चाहिए। फिर भी देश काल के अनुसार या समय के अनुसार डिटेल में थोड़ा जाके फिर बहुत लोग करते हैं <clears throat> या करवाते भी है। अब बात रही चतुर्माह में जो है ये चार महीने जैसे हम देखें, वैसे पूरे बारह महीनों के ये सबसे चार महीने जो होते हैं वह सबसे महत्वपूर्ण होते हैं। जैसे हर एक महीने में कोई ना कोई व्रत होता है, हर एक महीने में कोई ना कोई त्यौहार होता है, तो सब कुछ इन चार महीनों में ही आता है, महत्वपूर्ण सारे त्यौहार, इसीलिए चतुर्माह का महत्व भी है। दूसरा, इस चतुर्माह में अगर जैसे आप सामान्य रूप से एक व्रत ग्रहण करना चाहे तो इन चार महीनों में एक व्रत या एक संकल्प या एक नियम ले सकते हैं। जैसे पूरे चारों के चारों माह तक श्री विष्णु सहस्र का पाठ, चाहे किसी भी समय हो, सुबह हो, सायं काल हो, मध्याह्न काल हो, रात्रि काल हो, एक यह नियम आप धारण कर सकते हैं कि चाहे कुछ भी हो जाएगा मैं विष्णु सहस्र का पाठ करूंगा या करूंगी। अगर बहनें लड़कियां यह पाठ करती है तो वो पांच दिनों को छोड़कर, जो मासिक धर्म के पांच दिन है उसको छोड़ के फिर यह पाठ का आरंभ करें, अर्थात विष्णु सहस्र का पाठ करें, तो अवश्य एक बहुत ही सुंदर सा अनुष्ठान हो जाएगा। दूसरा, अगर विष्णु सहस्त्र पाठ करने में समर्थ नहीं है तो ओम नमो भगवते वासुदेवाय की हर रोज बारह माला करें। बारह माला के बराबर एक विष्णु सहस्त्र का पाठ होता है, ऐसा हमारे कई विद्वान और साधु संतों का मानना है। तो वो बारह माला भी आप कर सकते हैं, और जैसे तुलसी की माला का प्रयोग कर सकते हैं, सफेद चंदन की माला का प्रयोग कर सकते हैं, या रुद्राक्ष की माला का भी प्रयोग कर सकते हैं ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र जाप करने के लिए। उसके अलावा जो अष्टाक्षर महामंत्र है भगवान श्री हरि विष्णु का, ओम नमो नारायणाय, यह एक ऐसा मंत्र है जिसके स्मरण मात्र से भी भूत प्रेत पिशाच आदि बाधाएं जो रहती है वह सब कुछ दूर रहती है। और आप स्वयं सोचिए, चार महीनों तक हर रोज बारह माला करेंगे, आप खुद सोचिए चार महीने के बाद उसका जो फल है या फिर उसका जो तेज है या उसका जो एक एक्सपीरियंस, एक अनुभव आपको होगा जो शायद आपने पहले कभी भी महसूस नहीं किया होगा। अगर भगवान श्री हरि नारायण की कृपा प्राप्त करनी है तो ये आप पूरे चार महीने तक नियम ले सकते हो। दूसरा, आप चाहे तो चार महीनों में एक समय अन्न का आहार, एक समय फलाहार, केवल इस प्रकार से भी पूरे चार महीने आप उपवास कर सकते हो। आप अगर चाहे तो चार महीनों तक किसी एक ऐसे खाने को या पीने की चीज का त्याग करें, तो उस प्रकार से भी आप पूरे चार महीने तक चतुर्माह का उपवास कर सकते हो। अपनी सबसे प्यारी चीज होती है, जैसे मानिए कि कोई मांस मदिरा का सेवन करता है तो वैसे तो कभी भी जीवन में नहीं करना चाहिए, ना खाना चाहिए ना पीना चाहिए, मांस मदिरा की मैं बात कर रहा हूँ। लेकिन चार महीने का नियम बना लीजिए, ऑटोमेटिकली वो आप उससे मुक्त हो जाएंगे चार महीने के बाद भी। उसी प्रकार से अगर आप अपने इष्ट देवता की साधना करना चाहते हैं, मान लीजिए आपके इष्ट देवी भगवती माँ जगदम्बा दुर्गा है, तो आप एक नियम बना लीजिए कि 9 पाठ दुर्गा सप्तश्लोकी, 9 पाठ सिद्ध कुंजी का स्तोत्र, 9 पाठ दुर्गा 32 नाम माला के चारों के चारों महीने मैं करूंगा या करूंगी, फिर इसका जो फल है आपने कभी सोचा नहीं होगा ऐसा प्राप्त होगा। लेकिन फिर अगर आप चाहे तो चारों के चारों महीनों हर रोज एक दुर्गा सप्तशती का पाठ करूंगा या करूंगी, आप ऐसा भी नियम ले सकते हैं। कोई शिव भक्त है तो शिव सहस्त्र नाम या चारों के चारों महीने हर रोज दूध से या अलग अलग द्रव्यों से घर में शिवलिंग है तो अवश्य शिव जी का अभिषेक करूंगा या करूंगी, ऐसा भी संकल्प ले सकते हैं। कोई अगर भगवान सूर्य की उपासना करना चाहता है और सूर्य की उपासना करने से तो प्रत्यक्ष देवता का प्रत्यक्ष फल प्राप्त होगा, वो भी कुछ ही दिनों में, तो हर रोज भगवान सूर्य को अर्घ्य दे। आदित्य हृदय स्तोत्र के अर्घ्य देने के बाद 3 पाठ करे, ऐसा 4 महीने तक आप नियम धारण कीजिए। अगर कोई गणेश उपासक है तो हर रोज गणेश अथर्व शीर्षम के यथाशक्ति एक निश्चित संख्या आप तय करें कि 10 पाठ करूंगा या करूंगी, 4 महीने तक वो कर सकते हैं। वैसे ही संकटनाशन स्तोत्र है, उसके 4 महीने तक जो भी यथाशक्ति आप पाठ करना चाहे 16-16 पाठ का एक नियम ले सकते हैं। उसी प्रकार से विद्यार्थी को विद्या प्राप्त करनी है तो माँ सरस्वती जी का कोई भी स्तोत्र मंत्र है उसका एक 4 महीने का नियम ले लीजिए। और धन, संपत्ति, संतति आदि सर्वस्व प्राप्त करना है तो 4 महीने तक अवश्य श्री सुक्तम के 16-16 पाठ करें। और मैंने शायद पिछले वर्ष ही इस, इस विषय में एक वीडियो बना के सबको बोला था, मेरी तरफ से सबको चैलेंज अगर चैलेंज है कि अगर आपने 4 महीने तक ऐसा कोई अच्छा नियम लेके पाठ किया है नियम के साथ, तो अवश्य आपका कोई भी काम होगा वो सफल होगा। और उसके लिखित में हमारे पास व्हाट्सएप में सबके अनुभव भी है कि जिन्होंने 4 महीने तक ऐसे कार्य किए थे तो किसी का घर नहीं बन रहा था तो घर बन गया, किसी का घर के लिए ज़मीन नहीं प्राप्त हो रही थी तो ज़मीन प्राप्त हुई है, किसी की जॉब में प्रमोशन नहीं हो रहा था तो वो हुआ है, किसी के वहाँ संतान नहीं हो रहा था तो वो हुआ है। ऐसे सारे हमारे पास प्रमाण है। तो सबसे पहली बात है कि जब भी आप कोई कार्य करते हैं तो फल की आशा ही सबसे पहले रखते हैं, तो वो मत रखिए। कर्म करेंगे फल मिलेगा, अनुष्ठान पूजा पाठ मंत्र जप प्रॉपर वे में करेंगे अवश्य उसका फल मिलेगा। लेकिन अभी तो मतलब होता है कि आम का पेड़ बोया नहीं है और आपको दूसरे ही दिन आम खाना है, वो कैसे संभव है? एक लॉजिकली आपको भी सोचना चाहिए। लेकिन एक बार प्रयत्न तो करे, कोशिश करे, थोड़ा मतलब ये इसमें साधना भक्ति में आगे तो बढ़िए, अवश्य ही फल मिलेगा। बस एक पूर्ण श्रद्धा से ऐसे 4 महीने तक आप यह व्रत आदि कर सकते हो। बाकी तो इसी सब्जेक्ट, इसी विषय के ऊपर मैं पूरी श्रृंखला जैसे मैंने शुरुआत में कहा लेकर आ रहा हूँ। आप देख सकते हो, उसको अच्छे से समझ भी सकते हो और जैसे बारी बारी से सारी चीज़ें होगी मैं पूरे चार महीनों तक विषय और वीडियो के बारे में आपको बताता और सुनाता जाऊंगा और बहुत सारे वीडियो में प्रैक्टिकल भी दिखाऊंगा बना के, ताकि आप स्वयं भी वो कर पाए। तो ये था आज का सबसे पहला भाग चतुर्माह के विषय में। अगर आपको यह विषय वीडियो पसंद आए, लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके घंटी का चिन्ह दबाइएगा। बहुत जल्द मिलते हैं नए विषय और वीडियो के साथ, तब तक आप देखते रहिए कर्मकांड बाय आनंद पाठक मेरे साथ। ओम गणेश, हर हर महादेव और चतुर्माह की आप सबको एडवांस में मेरी तरफ से बहुत सारी शुभकामनाएं।